Hello friends, ना कोई मेहनत, ना कोई घंटों का काम, ना कोई काजू, ना ही क्रीम, बस 10 मिनट में बनेगी ये सुपर टेस्टी paneer masala. तो आप सभी से छोटी सी request है, recipe थोड़ी भी यूजफुल लगे तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को like share subscribe करें और मेरी इस छोटी सी फैमिली का हिस्सा बने। तो चलिए साथ मिलकर हम बनाते हैं। सुपर टेस्टी paneer masala बनाने के लिए मैंने तीन मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, दो टमाटर, हरा धनिया, छः सात लहसुन की कलियाँ और दो साबुत हरी मिर्च। सिंपल हम प्याज को रफली काट कर तैयार कर लेंगे, इन्हें बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है। फ्रेंड्स, एक बार आप मेरे तरीके से इस recipe को बनाकर देखें, बहुत ही टेस्टी लगेंगे और सभी को बहुत पसंद आएँगे। तो आप देख सकते हैं मैंने प्याज और टमाटर को रफली काट कर तैयार कर लिया है। अब गैस पर कढ़ाई को गर्म होने रखते हैं। ऐड करेंगे दो बड़ा चम्मच सरसों का ऑयल और अब डालेंगे hotel restaurant ढाबे जैसे स्वाद के लिए कुछ खड़े गरम मसाले, दो तेज़पत्ता, एक टुकड़ा दालचीनी का, दो हरी इलायची, दो लौंग। इसे डाल चटकने देंगे। साथ ही हम डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा। चटक जाए फिर हम ऐड करेंगे कटा हुआ प्याज। इन्हें हम सुनहरा होने तक भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो गया है। इन्हें हम थोड़ा और पका लेंगे और हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन की कलियाँ और हरी मिर्च। इस तरह से डालेंगे तो बहुत अच्छा फ्लेवर आएगी सब्ज़ी में। इन्हें दो मिनट तक भून लेंगे। अब डालेंगे सूखे मसाले, डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी और आधी छोटी चम्मच तीखी लाल मिर्च पाउडर। आप चाहो तो मसाले अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। इन सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम साथ ही डालेंगे रफली कटा हुआ टमाटर। अच्छे से मिक्स करेंगे। टमाटर और मसाले अच्छे से पक जाए इसलिए हम ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। इन्हें हम मिक्स कर लेंगे और दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर मसालों को पका लेंगे। मसाले जले ना इसलिए हम ऐड करेंगे एक कप पानी। इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे हम ढककर मीडियम फ्लेम पर मसालों को पका लेंगे। मसाले जब तक पक रहे हैं तब तक तैयार करते हैं पनीर। यहाँ मैंने लिया है 200 ग्राम पनीर, इसे क्यूब में कट कर लिया है। बाज़ार जैसा टेस्ट आए उसके लिए डालेंगे चुटकी भर हल्दी, चुटकी भर लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी कसूरी मेथी। सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे।
फ्रेंड्स, इससे इस तरीके से इससे पनीर में छोटी सी मैरिनेशन भी हो जाएँगी। अब गैस पर चढ़ाएँगे एक पैन। restaurant ढाबे वाला टेस्ट है, इसके लिए डालेंगे एक चम्मच बटर और थोड़ा सा ऑयल ताकि बटर जले ना। अब सारा पनीर को डालेंगे और इसे हम रोस्ट कर लेंगे। पनीर पर कलर आ जाए तब तक हम इसे रोस्ट करेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं पकाएँगे, नहीं तो ये रबर की तरह टाइट हो जाएँगे। तो आप देख सकते हैं कलर आ गया, इसे हम निकाल लेंगे। वापस से हम इसी तेल में डालेंगे शिमला मिर्च। मैंने एक शिमला मिर्च ली है, इसे पीसेस में कट कर लिया है। इसे भी हल्का सौते कर लेंगे, इसे भी निकाल लेते हैं। तो आप चेक करेंगे मसाले को, तो आप देख सकते हैं मसाले अच्छी तरह से पक गया है। फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, पूरा किचन मसालों से महक रहा है। अगर आपको लगे कि मसालों में बड़े बड़े पीसेस रह गए हैं तो मैसर की हेल्प से मैश कर लें। फ्रेंड्स, बहुत ही इजी recipe है, तो प्लीज़ आप एक बार मेरे तरीके से इस recipe को ज़रूर बना कर देखें, बहुत ही टेस्टी लगेंगे। Dhaba, restaurant और होटल जाना भूल जाएँगे। तो आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से पक गए हैं, इन्हें हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम ऐड करेंगे इसमें दो चम्मच दही। दही डालते समय बस इस बात का ध्यान रखें, गैस का फ्लेम ऑफ कर लें या फिर मीडियम या फिर लो कर लें, नहीं तो दही फट जाएँगे। और फ्रेंड ध्यान रखें दही खट्टा ना लें, दही फ्रेश ही हो। इन सबको डाल अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से भून गए हैं और मसालों से अच्छी खुशबू भी आ रही है। मसालों ने ऑयल भी छोड़ चुका है। अब हम इस स्टेज में ऐड करेंगे पनीर और शिमला मिर्च को। इन्हें हम अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ ही हम ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच कसूरी मेथी और हना, हरा धनिया। इसे हम डाल इन्हें हम मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, मुझे ग्रेवी थोड़ी ड्राई लग रही है तो मैं यहाँ आधा कप गर्म पानी डाल मैंने यहाँ गर्म पानी डाला है।
आप अपने हिसाब से ग्रेवी को रख सकते हैं। आप इन्हें रोटी, नान, पूरी, पराठा, चावल किसी के साथ भी सर्व करें। ये बहुत टेस्टी लगते हैं। तो तैयार है हमारा paneer masala. बहुत ही बढ़िया दिख रही है हमारी सब्ज़ी, बेहतरीन कलर, टेस्ट। तो आप भी इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करें, फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर करें। recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें। अब हम इसे धनिया पत्ती से गार्निश कर लेंगे। तो बहुत ही आसान सी सब्ज़ी है और झटपट बनकर तैयार है, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना। तो प्लीज़ आप एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई करें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई recipe के साथ।